Hello everyone, I am possible class में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सोशल साइंस के प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर, ओके, जिसमें हम लोग ने 31 से लेकर 60 तक के क्वेश्चंस ऑलरेडी डिस्कस कर लिए थे लास्ट क्लास में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं 61 से लेकर 90 तक के क्वेश्चन। और ये सोशल साइंस का पेपर है। जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि सोशल, सोशल साइंस में बच्चों को कितना ज़्यादा प्रॉब्लम होता है पेपर्स में, राइट। तो इसके लिए आपको पीवाईक्यू सॉल्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सारे पीवाईक्यू सॉल्व करें ताकि आप इजीली पास हो सके। जो भी यूपी, यूपीएससी की तैयारी करता है, ओके, एमबीबीएस की तैयारी करता है, नीट की तैयारी करता है, जेई की तैयारी करता है, वो सब लोग पीवाईक्यू ही सॉल्व करते हैं और पीवाईक्यू के हेल्प से ही वो लोग भी पास होते हैं। तो आप लोग को भी पीवाईक्यू को ना एकदम बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट समझना है, क्योंकि पीवाईक्यू से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। आपको CTET में सोशल साइंस के लिए कुछ भी यहाँ वहाँ से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सिर्फ पीवाईक्यू भी सॉल्व करते हैं तो आपके लिए यह बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। एकदम रामबाण आप लोग समझ लीजिए, क्योंकि मैं अब पूरे पेपर आपको सॉल्व करवा चुकी हूँ। आज हम लोग 30/12/2021 का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग ने 10 पेपर सॉल्व कर लिया है और मुझे, मैंने यही रियलाइज़ किया है कि कितने सारे क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। ओके, अगर आप सारे जितने भी एग्ज़ाम्स हुए हैं ऑनलाइन वाले सारे पेपर सॉल्व कर लेंगे ना, तो आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता, वो भी अच्छे मार्क्स से। ओके, तो अच्छा लगा ना मेरा भाषण? चलिए तो फिर वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और अंत तक वीडियो ज़रूर देख के जाइएगा। ओके, तो 61 क्वेश्चन देखते हैं कि भाई साहब हमसे क्या कहना चाहते हैं। ये कहना चाहते हैं कि भारतीयों के मताधिकार के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। जो हम वोटिंग राइट्स है ना, हमारे इंडियंस के जो वोटिंग राइट्स है, उसके बारे में कौन सा कथन सही है वो बताना है, ठीक है। तो India had universal adult franchise before independence as the educated people could vote even them. मतलब कि जब हमारा इंडिया, जो हमारा भारत है, तो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार स्वतंत्रता से पूर्व भी था हमें वोट देने का अधिकार, क्योंकि साक्षर जो वर्ग के जो लोग थे ना उस समय भी मत, मतदान कर सकते थे। ओके, एंड औपनिवेशिक भारत में किसी भी भारतीय के पास मताधिकार नहीं था, या फिर कुछ लोग कर सकते थे, कुछ लोग नहीं कर सकते थे, या फिर भारतीयों ने सर्वप्रथम संविधान सभा के सदस्यों के लिए मतदान किया था। तो सही जो आंसर है ना इसका ये है कि पहले के टाइम पे भी जब हमारा औपनिवेशिक भारत था, जब ब्रिटिशर्स के अंडर में हमारा भारत था, तब भी कुछ लोगों को अधिकार था, कुछ लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर 3 जो है वो सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 62 वाला। इसमें ये बताया गया है कि जो छोटे कार्यशाला होते हैं ना, छोटे-छोटे जो कार्यशाला होते हैं, कारखाना होते हैं, तो वहाँ पे जो कामगार, कामगार जो होते हैं, काम करने वाले जो लोग होते हैं, उनको अस्थायी रूप से, अस्थायी रूप से क्यों रखा जाता है छोटे-छोटे कारखानों में या फिर कार्यशाला में, ठीक है। क्योंकि आ, उनकी योग्यता नहीं होनी चाहिए, किसी भी कौशल कौशल की ज़रूरत नहीं होती है इसलिए, या फिर इससे नियोक्ता पर कम दायित्व बनता है, या फिर वो लोग का जो कार्य होता है वो मौसमी होता है इसलिए इनकी आवश्यकता पड़ने पर ही उन्हें रखा जाता है। तो सही आंसर क्या होगा? छोटे छोटे कारखानों में कब रखते हैं कामगारों को? क्यों जब भी आवश्यकता पड़ती है तब, और उनकी जो नियुक्ति जो होती है ना उनका कम दायित्व बनता है इसीलिए, ठीक है। तो बी और सी सही है, मतलब कि ऑप्शन नंबर टू जो है ना सही है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 63 वाला क्या कहना चाहते हैं। तो ये कहना चाहता है कि फार्मिंग के बारे में कौन सा कथन सही है। ओके, तो जो लोग हैं वो पूरे वर्ष अपनी भूमि या दूसरे की भूमि पर काम करते हैं, या फिर गाँवों में स्त्री पुरुष दोनों कृषि कार्यों में लगे रहते हैं। तो देखिए जो कृषि का काम होता है वो पूरे साल का नहीं होता, छः छः महीने का ही होता है, ठीक है। सिक्स मंथ काम होता है, सिक्स मंथ जितने भी लोग होते हैं वो बेरोजगार बैठे हुए रहते हैं, तो फिर छः महीने के लिए वो लोग शहरों में जाते हैं अपना काम करने के लिए। तो ये नाइन्थ स्टैंडर्ड की इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है। ओके, तो आपको नाइन्थ स्टैंडर्ड की बुक भी पढ़नी पड़ेगी अगर आप अच्छा मार्क्स लाना चाहते हैं तो। तो ऑप्शन नंबर टू जो है ना वो सही है, क्योंकि स्त्री और पुरुष जो है ना दोनों मिलकर कृषि का कार्य करते हैं, तो सिर्फ बी ऑप्शन सही है। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 64 वाला। ये क्या कहना चाहता है हमसे? ये बोल रहा है कि आ, आप जो क्लास में डेमोक्रेसी की जो थीम है, डेमोक्रेसी एक्सप्लेन कर रहे हो, तो you have to represent it is, आप इसको किस तरीके से प्रस्तुत करोगे जो प्रजातंत्र है। ओके, डेमोक्रेसी को किस तरीके से आप रिप्रेजेंट करोगे, एक चेंजिंग एंड इन्वॉल्विंग एंड, या जो भी हिंदी मीडियम के हैं प्लीज़ हिंदी हिंदी में भी क्वेश्चन दिख रहा है तो आप यहाँ से पढ़ ले। ओके, और फिक्स्ड आइडिया और system, ideal form of government, या फिर right everyone in born with. तो अगर आप डेमोक्रेसी को बच्चों को पढ़ा रहे हैं क्लास में, तो आप बच्चों को सिखाएंगे किस प्रकार से हमारे देश में परिवर्तन हुआ, किस प्रकार से क्या हो रहा है, इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, मतलब एक परिवर्तनशील और एक विकासशील विचार के रूप में प्रस्तुत करेंगे हमारे डेमोक्रेसी को। ओके, चलिए देखते हैं 65 वाला क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। ये ये कहना चाहता है कि जो भी स्टीरियोटाइप सोच है, मतलब कि जो पहले की सोच है, रूढ़िवादिता सोच, इसको ख़त्म करने के लिए आप कौन सा उदाहरण बच्चे को देंगे ताकि बच्चा जो है ना उस रूढ़िवादिता को, आपका जो एग्जाम्पल है उस रूढ़ी रूढ़िबद्धता जो सोच है उसको तोड़े, ठीक है। तो आप कौन सा एग्जाम्पल देंगे कि लक्ष्मी जो लाकरा है उत्तर रेलवे की प्रथम इंजन चालक बनी है, या फिर जेवियर जो है ना अच्छा वेतन वाली नौकरी पाने के लिए अच्छा अंक प्राप्त करने पर दबाव है, या फिर रुकैया हुसैन जो है ना उन्होंने क्या किया है, वायुयान चालक महिलाओं की कहानी लिखी है। तो कौन सा चीज़ आप बच्चों को बताओगे एज ए एग्जाम्पल ताकि बच्चा जो है ना रूढ़िवादिता सोच को तोड़ सके। ओके, तो देखिए इसका जो सही आंसर है ए एंड सी जो है एकदम सही है, मतलब ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो सही है, क्योंकि हम बच्चों को ये कभी नहीं बताएंगे कि आप अच्छा जॉब, अच्छा पैसा कमाने के लिए अच्छा अंक लेके आओ, ठीक है। तो ए और सी जो है ये जो दोनों एग्जाम्पल है वो रूढ़िबद्धता सोच को सोच को ख़त्म करता है। चलिए देखते हैं 66 वाला। 66 वाला जो क्वेश्चन है वो बता रहा है कि एक माता पिता का फंडामेंटल ड्यूटीज़ क्या होता है, मतलब कि मौलिक कर्तव्य क्या होता है। एज अ पेरेंट्स आपका मौलिक कर्तव्य क्या है? क्या आप छः महीने तक के बच्चों की देखभाल और सहायता और पोषण करना ही मौलिक कर्तव्य है पेरेंट्स का, या तो फिर छः से लेकर चौदह वर्ष तक के बच्चों के अपने बच्चों को शिक्षा के अवसर प्रदान करना, या सोलह से लेकर अठारह वर्ष के बीच के बच्चों की शादी करना, ये आपका मौलिक अधिकार है, या फिर अठारह से लेकर इक्कीस वर्ष तक के बीच वाले अपने बच्चों को विरासत में मिल संपत्ति का उपहार देना। देखिए कभी-कभी क्वेश्चंस भी जो ऑप्शंस होते हैं ना, ऐसा मतलब पागलों वाला ऑप्शन देते हैं कि क्या ही बताएं। अठारह से इक्कीस साल बच्चों को क्या करना है, अपनी संपत्ति को दे देना है विरासत में, या तो शादी करवा देना है। वो तो खुद ही देखकर ही समझ में आ रहा है कि भाई ये तो दोनों ऑप्शन गलत ही है, राइट। सही आंसर क्या है, छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को क्या करना है, शिक्षा का अवसर प्रदान करना है। चलिए देखते हैं सिक्सटी सेवन वाला क्वेश्चन क्या बोलना चाहता है। ये बोल रहा है सिक्सटी सेवन वाला question, which section of the constitution has often been referred as it conscience, मतलब कि संविधान के किस भाग को प्राय इसकी अंतरात्मा कहा गया। अंतरात्मा किसको बोला गया है, फंडामेंटल राइट्स को बोला गया, या फिर directive principles of states policy को, या फिर सेकुलरिज्म को, या तो फेडरल को। ये चार ऑप्शंस दिया हुआ है आपको। जल्दी से आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए, अपने आप को चेक करिए कि आपको कितना मार्क्स आ रहा है। अगर आपने ये पेपर पहले भी सॉल्व कर लिया है तो भी कोई बात नहीं, आप इसको एज अ रिवीजन देख सकते हो और अपने आप को जज कर सकते हो कि भाई आपको कितना याद है अभी तक, ठीक है। तो इसका जो आत्मा है ना, हमारा जो संविधान है उसके जो आत्मा है ये है हमारा फंडामेंटल राइट्स। ओके, चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी एट वाला। तो ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि एक अध्यापिका जो है ना अपील व्यवस्था को पढ़ाते हुए, अपील जो होता है ना कि जो अपील लगाते हैं हम लोग कोर्ट वगैरह में, तो ये टीचर, एक टीचर जो है पढ़ा रही है, तो पढ़ाते हुए छात्राओं से न्यायालयों में अपील के अनुक्रम में उन्हें न्यायालय में ले जाने का वचन भी देती है कि हम लोग क्या करेंगे, अपील सबसे पहले कहाँ अपील लगती है, सेकंड नंबर पे कहाँ अपील लगती है, थर्ड नंबर पे कहाँ अपील लगती है, इस लेवल के हिसाब से हम लोग, मैं आप लोगों को लेके जाऊंगी सारे न्यायालयों में, ठीक है। तो इसमें जो है विभिन्न न्यायालयों में जाने का क्रम क्या होगा, ओके, क्रम बताना है आपको। सबसे पहले एक टीचर जो है वो कहाँ जाने की बात कर रही है, या फिर कहाँ सबसे पहले जाना चाहिए एज अ जनता। आप जनता हो हमारे इंडिया के, तो सबसे पहले कुछ प्रॉब्लम हुआ है तो कहाँ जाएंगे, सेशन कोर्ट में, हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में। देखिए सब आपको पता होना चाहिए सबसे बड़ा कोर्ट जो होता है सुप्रीम कोर्ट होता है, मतलब सबसे बाद में आप कहाँ जाओगे? सुप्रीम कोर्ट जाओगे, राइट। और सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे कहीं दिया ही नहीं है, तो ये तीनों गलत होगा। सबसे बड़ा कौन सा कोर्ट होता है? Supreme court. तो सुप्रीम कोर्ट में सबसे लास्ट में जाना होता है। तो आपका आंसर तो है अपने आप देखो निकल के आ गया कि सबसे पहले हम लोग जाएंगे सेशन कोर्ट, इसके बाद जाएंगे हाई कोर्ट, इसके बाद जाएंगे सुप्रीम कोर्ट। ऑप्शन नंबर एक जो है वो सही है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी नाइन वाला। Social group confront marginalization by means of. Marginalization का मतलब क्या होता है? सामाजिक समूहों में हाशियाकरण के सामना डैश किया, दूसरे के आधिपत्य के विरोध द्वारा, मुख्य धारा से बहिष्कृत किए जाने के विरोध द्वारा, सशस्त्र संघर्ष द्वारा, शिक्षा द्वारा, अपने सुधार द्वारा। 69 का आंसर क्या है ये आपको बताना है। ओके, तो देखिए 69 का आंसर क्या है? ए, सी एंड डी, ये तीनों ही जो ऑप्शन है वो सही है। ओके, तो मार्जिनलाइजेशन के लिए ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो सही है। चलिए देखते हैं सत्तर वाला क्वेश्चंस। इतने बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कभी कभी यही नहीं समझ में आता है ना। प्रॉब्लम, ऐसी प्रॉब्लम आप लोग को भी होती होगी ना, तो आप क्या करें उस क्वेश्चन को दो दो बार पढ़े, दो से तीन बार पढ़े तो आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। ठीक है, सत्तर वाला क्वेश्चन पढ़ते हैं कि ये भाई साहब क्या कहना चाहते हैं। भारतीय संविधान द्वारा दिए गए मूल अधिकारों के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चयन चयन कीजिए। मूल अधिकार बताना है, मतलब कि आपको फंडामेंटल राइट्स के बारे में बताना है जो भी हम हम लोगों को प्रोवाइड हुआ है। These rights are available to all Indians equally. India में जितने भी लोग हैं सबके लिए ये जो मौलिक अधिकार है, जो मूल अधिकार है वो सेम है। या फिर हाशिए के लोग उनका उपयोग उन पर होने वाले अन्यायों से अपने बचाव हेतु करते हैं। जो लोगों को साथ अत्याचार होता है वो लोग इन मूल अधिकारों का इस्तेमाल करते हैं। लोगों ने सरकार पर इन अधिकारों की दिशा में ही और नए कानून बनाने हेतु दबाव डाला है। जो सरकार के जो लोग जो है ना सरकार पर दबाव डाल सकती है कानून चेंज करने के लिए। ओके, तो तीनों ही जो है ना ये सही है। ठीक है, अगर कोई कोई कानून ऐसे हैं जो आज के डेट में नहीं सूट हो रहे हैं तो उन्हें क्या किया जा सकता है, बदला जा सकता है। ऐसे हमारे संविधान में लिखा है कि समाज को मद्देनज़र रखते हुए कानून को बदला जाएगा। ठीक है, जो लोग के साथ गलत होता है वो लोग उस मौलिक अधिकारों का इस्तेमाल करते हैं। और भारत में सभी मौलिक जितने भी लोग हैं सबके लिए ये समान रूप से ही मिले हुए हैं। तो ए बी सी जो है ना तीनों ही सही है, मतलब ऑप्शन नंबर डी सी जो है ना ये सही है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी वन वाला।
सेवेंटी वन जो है ना, ये क्या कहना चाहता है कि सामाजिक और राजनीतिक की, की जो पाठ्य पुस्तक है ना में दिए गए शब्द जो है, शब्द संग्रह का उद्देश्य क्या है। बहुत सारे शब्द दिए हैं, नए नए शब्द दिए हैं, तो इसका उद्देश्य क्या है कि अध्याय में दिए गए परिभाषिक शब्दों की परिभाषा देना, या फिर पाठ्य पुस्तक में प्रयुक्त भाषा की स्पष्टता प्रदान करना, या रटे रटने द्वारा, रटना दे दिया मतलब पहले ही भाई साहब गलत हो जाएँगे, छात्रों को नए शब्द से परिचय करवाना और उनके शब्दकोश में वृद्धि करना। तो ये जो सामाजिक और जो राजनीतिक जो बुक है ना, social and the political book, इसमें टेक्स्ट बुक में जो शब्द दिया हुआ है ना, उसका उद्देश्य क्या है कि भाई बच्चों की जो भाषा है उसमें क्या लेके आना है, स्पष्टता प्रदान करना है, मतलब कि clarity on the language used in the text. Text book में जो भी यूज़ किए जा रहे हैं लैंग्वेज, उस पर क्या लाना है, क्लियरिटी लेके आना है। सो ऑप्शन नंबर टू जो है ना सही हो जाएगा इसका। ठीक है, चलो देखते हैं सेवेंटी टू वाला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। सेवेंटी वाला टू वाला क्वेश्चन यही बोल रहा है कि सामाजिक और राजनीतिक जीवन में पुस्तक जो है निम्नलिखित उद्देश्य से लिखी गई है। मतलब कि सामाजिक जो बुक है और जो पॉलिटिकल वाली बुक है ना, उसको कौन से उद्देश्य से लिखा गया है, क्यों लिखा गया भाई, इस बुक को बनाया क्यों गया है? क्योंकि वो तथ्यों को याद रखने में सहायक है, क्योंकि वो निश्चित सूचना प्रदान करती है, या फिर वे पाठ्य वस्तु की चर्चा में आदर्श वास्तविकता में संतुलन रखती है। तो से जो बुक है उसको क्यों दर्शा बनाया गया है ये आपको बताना। तो सेवेंटी टू का ऑप्शन क्या है, केवल बी। ठीक है, उसको सिर्फ तथ्यों को याद करने के लिए नहीं बनाया गया है, चर्चा के वो पाठ्य पुस्तक की चर्चा में आदर्श और वास्तविकता में संतुलन रखती है। जो पहले हुआ था, जो अब हो रहा है, सबके बीच में क्या करती है, संतुलन बनाए रखती है। तो बी जो है ना सही आंसर है इसका। ठीक है, चलो देखते हैं अब नेक्स्ट सेवेंटी थ्री वाला। सेवेंटी थ्री जो क्वेश्चन है ये ये बता रहा है कि आरंभिक स्तर पर मुगल प्रशासन में प्रशासनात्मक पदानुक्रम विषय पर चर्चा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से शिक्षण अधिगम युक्तियां सर्वश्रेष्ठ है। ओके, मतलब कि थोड़ा सा इंग्लिश में देख लिया जाए कि which of the following teaching learning strategy is best employed at an elementary level to discuss the topic of administrative hierarchy in the Mughal administration. तो मुगल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में क्लास में डिस्कशन करने के लिए कौन सा तरीका, कौन सी टीचिंग लर्निंग स्ट्रैटेजी सबसे ज़्यादा अच्छी होगी। बच्चों को सिखाना है आपको मुगल के बारे में, मुगल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, उसके सरकार के बारे में आपको सिखाना है, तो कौन सा अच्छा रहेगा बच्चों के लिए। तो देखो बच्चों के लिए क्या अच्छा रहेगा कि रोल प्ले करवाएँगे तो वो अच्छा रहेगा, ओपन एंडेड जो क्वेश्चन है वो करवाओगे तो अच्छा रहेगा, और टाइमलाइन, ओके, ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, मतलब समय सीमा। तो सेवेंटी थ्री का जो ऑप्शन है वो है थर्ड वाला, मतलब कि A B and D. Okay, चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 74 वाला। Read statement A and B, और कौन सा सही है वही बताना होगा। How curricular activities can help in the development of social values. बच्चों के अंदर सोशल वैल्यूज़ को अगर डेवलप करना है तो कौन सी को करिकुलर एक्टिविटीज़ हेल्प करेगी? ठीक है, student can develop tolerance toward social diversity by participating in social activities. Students develop group spirit, unity and ability to be cooperative. ठीक है, तो इसमें दोनों ही सही है, ए और बी जो है ना दोनों ही सही है। एक बार हिंदी में देख लेते हैं कि पाठ्य सामग्री जो है ना गतिविधियाँ सामाजिक मूल्यों के विकास में कैसे सहायता करती है। तो छात्र जो होता है ना वो सामाजिक गतिविधियों के द्वारा सामाजिक विविधता के प्रति सहिष्णुता को विकसित कर सकता है और बच्चा जो है ना बच्चे के अंदर भावना, एकता और योग्यता भी विकसित होती है। तो ए और बी दोनों सही है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 75 वाला। आरंभिक स्तर की सामाजिक विज्ञान के पाठ्य पुस्तक में कौन सा समुदाय के जीवंत अनुभव के माध्यम के पढ़ाया, समुदाय के जीवंत अनुभवों के माध्यम से पढ़ाया जा सकता है? ओके, तो भारत विभाजन की स्मृतियाँ, जाति आधारित भेदभाव, कार्यक्षेत्र में यौन उत्पीड़न, ताजमहल का वास्तुकलात्मक शैली। क्वेश्चन आपको समझ में आया कि नहीं आया? देखो तो आरंभिक स्तर के सामाजिक विज्ञान की पाठ्यपुस्तक में कौन सा समुदाय के जीवंत अनुभव, समुदाय के जीवंत अनुभव के बारे में आपको पढ़ाना है, मतलब कि lived experience of the community, community के बारे में आपको लाइव एक्सपीरियंस देना है तो आप कौन किसके थ्रू दे सकते हैं? भारत विभाजन की स्मृतियाँ से हम आप लाइव एग्जाम्पल दे सकते हो बच्चे को, जाति आधारित भेदभाव का आप लाइव एग्जाम्पल दे सकते हो। तो ऑफ कोर्स हम लोग जाति आधारित भेदभाव पे हम लोग लाइव एक्सपीरियंस बच्चों को दे ही सकते हैं ना। इसके बाद भारत का विभाजन की स्मृतियाँ पे भी हम लोग लाइव एग्जाम्पल दे सकते हैं। ओके, इसके बाद कार्य क्षेत्र में यौन उत्पीड़न पे भी बच्चों को हम लोग लाइव एग्जाम्पल दे सकते हैं, मतलब ए बी सी सही है। ताजमहल की वास्तुकलात्मक शैली पे हम लोग लाइव एग्जाम्पल नहीं दे सकते क्योंकि उसे किस प्रकार से बनाया गया वो कोई भी नहीं जानता है। हम तो सिर्फ ताजमहल को देखते हैं, पर अंदर कौन से कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल हुआ, ये सारी चीज़ें किस प्रकार से उसे बनाया गया है, इसका जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर किसने ड्रॉ किया वगैरह वगैरह, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है जो कि हम लोग लाइफ के थ्रू नहीं समझ सकते। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है 76 क्या कहना चाहता है। सामाजिक विज्ञान के शिक्षक की शिक्षा शास्त्रीय युक्तियों का बल डैश पर होना चाहिए। किस पे सबसे ज़्यादा बल देना है? अपने अनुभवों को साझा करने के लिए छात्रों की जिज्ञासा और रुचि को जगाने पर, या छात्रों को सामाजिक वास्तविकताओं के संदर्भ में बहुल विचारों के प्रभाव में डालने पर, या बच्चों को क्या करना है आलोचनात्मक मूल्यांकन में सक्षम बनाने पर, या फिर तथ्य जैसे पाठ्य पुस्तक का संदर्भ सामग्रियों पर दिए गए हैं याद करने के लिए। याद तो हमको कभी भी बच्चों से नहीं कराना है, राइट। तो 76 का आंसर आपका क्या होगा? ए बी सी। सी भी सही है क्योंकि हमें क्या करना है, बच्चे को क्रिटिकल इवैल्यूएट एंड एक्सपीरियंस के लिए बच्चे को मोटिवेट करना है, राइट। तो ए बी सी जो है ना दोनों सही है, तीनों ही सही है, option number A B C. चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 77 वाला। एक टीचर है वो अपने क्लास में डिबेट करवाना चाहती है, तो कौन सा Topic बेहतर होगा? Layers of earth, air pressure, continent and ocean या फिर इन्वायरमेंट एंड द डेवलपमेंट। अगर डिबेट करवाना है तो इन्वायरमेंट एंड डेवलपमेंट जो है अच्छा Topic है बहस के लिए, राइट। कि इन्वायरमेंट क्यों ख़राब हो रहा है, इन्वायरमेंट को किस प्रकार से बचाया जा सकता है, विकास कैसे कर सकते हैं हमारा देश का, ठीक है। तो ये एक अच्छा Topic हो जाएगा डिबेट के लिए। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 78 वाला। 78 वाला क्वेश्चन क्या कहना चाहता है? Which of the following is important for social science teachers classroom practice for developing critical thinking skill in students? तो स्टूडेंट की क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलपमेंट डेवलप करने के लिए एक सोशल साइंस के टीचर जो है ना क्या करेगी, बच्चों से asking probing questions, probing questions पूछेगी, मतलब कठिन आ, क्या बोलते हैं उसको, कठिन कठिन नहीं, उसको बोलते हैं खोजे प्रश्नों की पूछेगी, या फिर asking student to reflect, asking student to accept the given statement, या providing student with a multiple perspective. एक टीचर क्या करेगी बताइए, ठीक है। तो ए बी डी, एक टीचर क्या करेगी, ए भी करेगी और बी भी करेगी और डी भी करेगी, मतलब बहुदृष्टिकोण को प्रदान करेगी, एक रिफ्लेक्शन प्रदान करेगी और एक खोजी प्रश्नों को पूछेगी। Okay, so option number third जो है ना वो सही है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 79 वाला। 79 वाला क्वेश्चन क्या कहना चाहता है? सामाजिक विज्ञान में शिक्षण में आलोचनात्मक चिंतन मतलब कि क्रिटिकल थिंकिंग की प्रासंगिकता के विषय में कौन सा कथन सही है? स्वतंत्र निर्णय और ज्ञान का अवबोध करना, प्रजातंत्र में छात्रों को नागरिक के रूप में प्रभावशाली ढंग से सोचने और कार्य करने हेतु सशक्त बनाना, सामाजिक विज्ञान में मानक और प्रमाण में भेद द्वारा किसी प्रस्ताव को उचित ठहराने की क्षमता का विकास करना, आकांक्षा पूर्ति हेतु सत्ताधारियों के दावों को स्वीकार करना, या फिर नीतिगत निर्णयों के लिए आज्ञा पालन फैसला लेने में मानक का उपयोग करना। 79 का आंसर क्या होगा आपका? 79 का जो सही आंसर है वो है आपका ए बी सी और ई। डी वाला आंसर जो है वो गलत है, क्योंकि हम क्या करेंगे, बच्चों को सिर्फ सत्ताधारियों के दावों को स्वीकार करना हम कभी भी नहीं बच्चों को कहेंगे, राइट।
चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 80 वाला क्वेश्चन क्या बोलता है, क्रिटिकल थिंकिंग जो है ना उससे बच्चे के अंदर किस चीज़ का संबंध बढ़ता है। ठीक है, क्रिटिकल थिंकिंग किन मूल्यों से संबंधित है। क्रिटिकल थिंकिंग है बच्चे के अंदर जिज्ञासा रहेगा, ओके, गौरव फील करेगा नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। रिफ्लेक्शन बच्चा करेगा, तार्किकता करेगा, आज्ञा पालन नहीं करेगा। तो ए सी डी सही है, मतलब कि ऑप्शन नंबर टू जो है ना वो सही है। ओके, चलिए देखते हैं, अस्सी तो हो गए, अब बचे हैं इक्यासी से लेकर नब्बे तक के क्वेश्चंस, मतलब कि दस क्वेश्चंस बोल बचे हुए हैं। चलिए जल्दी जल्दी कर लेते हैं, इसके बाद इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। ओके, तो आप अपनी अगली कक्षा में चर्चा द्वारा राष्ट्रीय आंदोलन में दांडी मार्च के महत्व के विषय में छात्रों को तर्क शक्ति विकसित करती हैं। ओके, चाहते हैं तर्क तर्क शक्ति जो है उसको विकसित करना चाहते हैं, तो आप किस बात पर बल देंगे, किस बात पे आप बल देंगे? बच्चों को आप दांडी मार्च के बारे में पढ़ा रहे हैं तो आप किस चीज़ पे बल देंगे? साबरमती से दांडी तक स्थान और दूरी मापने पर बल देंगे, नमक बनाने और बेचने पर सरकार का एकाधिकार, बड़ी संख्या में सत्याग्रहियों की भागीदारी को उनका कष्ट सहना और 1935 का अधिनियम पारित करना। तो बी सी एंड डी इस तीनों चीज़ पे हम ध्यान देंगे। ओके, चलिए 82 वाला देखते हैं। Which of the following are the objectives of social and political life as a subject. तो सोशल एंड जो पॉलिटिकल है ना एक सब्जेक्ट है, तो इन सब्जेक्ट का उद्देश्य क्या है, ठीक है, किस उद्देश्य से उनको बनाया गया है। तो पाठ्य पुस्तक में चर्चित दैनिक जीवन एवं समस्याओं के बीच संबंध बनाने में छात्रों को सक्षम बनाना काफ़ी हद तक सही लग रहा है। सभी उठाए गए मुद्दों की लैंगिक प्रकृति की पहचान करने में छात्रों की सहायता करना, या फिर राजनीतिक, सामाजिक एवं आर्थिक मुद्दे को आलोचनात्मक तरीके से विश्लेषित व्याख्यायित करने की कौशल का विकास करना, यह भी काफ़ी हद तक सही है। छात्रों में आदर्श नागरिक एवं नागरिकता के संवेदन को आत्मसात करवाना, ठीक है। तो 82 का सही आंसर क्या होगा? A B and C is the correct, ठीक है, ये भी सही है। उठाए गए मुद्दे बच्चों को क्या करना है, हमें छात्रों की सहायता करना है एंड बच्चों को क्रिटिकल थिंकिंग पे जोर देने पे भी मदद करना है, मतलब ए बी सी जो है हमारा आंसर सही है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में असर्शन दिया है एंड रीजनिंग दिया है। Social science is a non utilitarian subject, मतलब यूटिलिटी वाला सब्जेक्ट नहीं है, या social science do not lend themselves to scientific inquiry like the natural science. अब चलिए हिंदी में देख लेते हैं। सामाजिक विज्ञान जो है एक गैर उपयोगीवादी विषय है। अब ये किस प्रकार से सही हो सकता है, राइट, किस प्रकार से इसको हम सही बोलें?
कोई ना कोई तो इसका उपयोगी उपयोगिता होगा, तभी तो सामाजिक विज्ञान को बनाया गया है भाई। तो ये तो पहले ही गलत हो गया। सामाजिक विज्ञान जो है ना, प्राकृतिक विज्ञानों की तरह वैज्ञानिक जांच अब परिप्रश्न के अनुकूल नहीं है, ये भी गलत। सामाजिक विज्ञान तो खुद एक विज्ञान है ना, इसके उसमें तो खुद विज्ञान का नाम दिया है, तो वो एक विज्ञान तो होएगा ही होगा। इसमें हम लोग बहुत सारी चीज़ों का हम लोग रिसर्च करते हैं, खोज करते हैं, उस किस कितने साल पुराना है, ये सारा तो विज्ञान से अलग थोड़ी है, तो विज्ञान का ही हिस्सा है। मतलब ए और आर जो है ना, दोनों ही गलत है। ठीक है, गलत गलत गलत। 84, चलिए 84 की बात करते हैं। A teacher asked her student to interview 10 women belonging to different social economic class and find out the cha- challenges they faces. What type of learning source is she encouraging her student to use? मतलब कि अध्यापक जो है ना, छात्रों को विभिन्न सामाजिक आर्थिक वर्गों की 10 महिलाओं का साक्षात्कार कर साक्षात्कार करने और उनके द्वारा अनुभव की जीने वाली चुनौतियों को पता करने के लिए कहती है। ठीक है, मतलब 10 महिलाओं से जाके बात करना है और उनकी स्टोरी को पूछना है। तो टीचर जो है ना, वो किस प्रकार के अधिगम स्रोतों के प्रयोग के लिए प्रोत्साहित कर रही है बच्चों को? द्वितीयक स्रोत, ग्राफिक स्रोत, पुस्तकीय स्रोत या तो फिर प्राथमिक स्रोत। 84 का आंसर क्या आएगा बताइए। तो ये जो है ना, ये प्राथमिक स्रोत की तरफ लेके जा रहा है, मतलब प्राइमरी सोर्स है ना। हमें ये बात पता होनी चाहिए कि 10 महिलाएं हैं, 10 महिलाओं के लैंग्वेज अलग होगा, उनका सोचने की क्षमता अलग होगी, सब कुछ अलग ही होगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए वापस से ए बी सी वाला दिया हुआ है, कौन सा कथन सही है वही हमें बताना है। अधिगम के उद्देश्यों को पाठ्यक्रम के अनुरूप होना चाहिए जिसके लिए परियोजना कार्य हुआ है। जो विषय पाठ्यक्रम में पढ़े हुए हैं उनको परियोजना कार्य से जोड़ना, सुनिश्चित करें कि परियोजना कार्य विद्यालय के बाहर स्थित हो। तो ये आपको बताना है कौन सा कथन सही है और कौन सा कथन गलत है 85 के बारे में। ओके, तो देखिए इसमें जो आंसर है ना, ए और बी जो है ना वो सही है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 86 वाला। 86 वाला जो क्वेश्चन है, which of the following questions mainly tries to assess the procedural knowledge of students? Describe three way of controlling air pollution in your area. What attracted European trading companies to India? How did the British commercialize Indian agriculture? या फिर describe the main features of the, of the permanent settlement, या फिर what were the circumstances which lead to the in eventual collapse of indigo production in Bengal. Hindi में एक बार क्वेश्चन को पढ़ लेंगे आप। ओके, 86 का सही आंसर जो है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए और सी जो है ना सही है, मतलब कि वायु प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए तीन तरीकों का वर्णन कीजिए। ओके, इसके बाद अंग्रेजों ने भारतीय कृषि का व्यापारीकरण किस प्रकार से किया, ये जो है कार्यविधि जो है ना आकलन का प्रयास करते हैं, ये कार्यविधि करवाई गई थी। ओके, चलिए देखते हैं 87 के बारे में। समीर जो है ना ट्रेन द्वारा भोपाल से चेन्नई की यात्रा कर रहा है, भोपाल से चेन्नई जा रहा है। वो उन राज्यों के संदर्भ में जिज्ञासु हो जाता है जिनसे वह गंतव्य तक पहुंचने के दौरान गुजरेगा। सबसे उपयुक्त तरीका सुझाए जिससे वो उत्तर भी ढूंढ ले और इसमें कोई कौशल भी विकसित हो जाए। तो बच्चा जो है भोपाल से उसको चेन्नई जाना है तो बहुत ज़्यादा जिज्ञासु है, तो जहाँ जहाँ से वो प्लेस से गुजरेगा उस प्लेस को देखने के लिए वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। ओके, तो कौन सा कथन सही है? भारत के राजनीतिक चित्र को देखे, भोपाल एवं चेन्नई के बीच पड़ने वाले सभी राज्यों का पता करें, इसके बारे में अपने माता-पिता से पूछे, रेल का नंबर संख्या का पता लगाए, उसके रूट को मानचित्र तथा पता लगाए, या फिर निकटतम रेलवे स्टेशन पर उतर जाए और स्टेशन मास्टर से पूछे। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा अच्छा सुझाव कौन सा है कि बच्चे के अंदर एक स्किल भी डेवलप हो जाएगी। ओके, और बच्चा कुछ ना कुछ सीख भी जाएगा। 87 का आंसर क्या होगा बताइए, कमेंट सेक्शन में बताइए 87 का आंसर क्या होगा। तो रेल का नंबर पता करना, संख्या का पता लगाना, उसका रूट को मानचित्र पर ढूंढना, इसका पता लगाना कौन से रूट पे आने वाली है, कौन से नंबर पे आने वाली है, उसका रेल का नंबर क्या है। इससे बच्चे का क्या होगा, कौशल का भी विकास होगा, बच्चे को नॉलेज की प्राप्ति होगी कि भाई किस प्रकार से जाया जाता है, नंबर कहाँ लिखा रहता है। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 88 वाला। Which of the following question tries to assess a student's knowledge. ये तो हो चुका है, वापस से वही क्वेश्चन पूछा क्या? निम्नलिखित प्रश्नों में से कौन सा छात्रों के तथ्यात्मक ज्ञान को आंकने का प्रयास करता है? कौन से दो मुख्य जलवायु घटक मृदा निर्माण के लिए उत्तरदायी हैं? द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था? सिंचाई के स्रोतों को सूचीबद्ध कीजिए। चंपारण आंदोलन में महात्मा गांधी की भूमिका का व्याख्या कीजिए। भारत के खाद्य सुरक्षा कैसे सुनिश्चित की गई? भाई बताइए। तथ्यात्मक ज्ञान को आंकने का प्रयास करना है, ठीक है, छात्रों का तथ्यात्मक ज्ञान को आकलन का आंकना है, आकलन करना है, तो कौन से कौन से क्वेश्चन पूछोगे तो होगा ये आकलन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए, बी और सी तीनों आंसर सही है, ठीक है। देखो इसमें क्या बोलेंगे कि आप, आप बच्चों को बोलोगे कि कौन से दो मुख्य जलवायु घटक मृदा निर्माण के उत्तरदायित्व है, फिर द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था। बच्चा क्या करेगा, सिंचाई के स्रोतों को सूचीबद्ध कीजिए, तो बच्चा इसमें अपना दिमाग लगाएगा, ठीक है। व्याख्या कीजिए मैं, या फिर सुरक्षा कैसे सुनिश्चित की गई, इसमें बच्चा, बच्चा मतलब तथ्यों का निर्माण नहीं हो पा रहा है इसमें, राइट। तो ए बी सी जो है सही है। चलो देखते हैं नेक्स्ट वाला 89 का आंसर क्या है। आपको अपने छात्रों के समूह को संसद पटल पर रखे एक नए कानून के प्रति अवगत करने के लिए एक प्रोजेक्ट कार्य देना है, ठीक है। मतलब नया कानून, कानून जो है वो लॉन्च हुआ है, तो इसलिए आप क्या कर रहे हो, बच्चे को एक प्रोजेक्ट कार्य दे रहे हैं। तो उनकी समझ का मूल्यांकन मापन के लिए आप निम्न से क्या देंगे बच्चे को, तो मुद्दे पर समाचार पत्रों पर लेख लिखना, या फिर सामाजिक समूहों का नज़रिया मालूम करना और रिपोर्ट तैयार करना, या फिर कानून निर्माताओं से मिलना और लेख निबंध लिखना, या फिर सामाजिक स्थानों पर लगने के लिए पोस्टर लगाने के लिए पोस्टर तैयार करना। क्या करोगे, एक नया कानून लॉन्च हुआ है तो किस प्रकार से बच्चों को समझाने के लिए क्या करोगे, किस प्रकार का प्रोजेक्ट कार्य आप देना पसंद करोगे। ओके, तो आप क्या देंगे, देखिए आप क्या बोलोगे कि इस विषय पर मुद्दे पर समाचार पत्रों में लेख लिख कर लेके आओ, विभिन्न सामाजिक समूहों का नज़रिया लेकर आओ कि हर एक सामाजिक जो हमारा समूह है, मतलब कि जितनी भी जो जनता है उनका क्या राय है उस इसके बारे में, ओके, इस न्यू लॉ के बारे में। सबसे बढ़िया तो यही है, ठीक है। बट हमको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए हैं तो हमको बहुत सारा देखना पड़ेगा। और फिर इसका कानून निर्माता जो है उनसे मिलना है हमें और उनके बारे में लेख निबंध लिखना है। तो ए बी सी तीनों ही सही लग रहा है, मतलब कि A B C, A, A B and D. सार्वजनिक स्थानों पर लगाने के लिए पोस्टर तैयार करना, ए बी डी सही है। तो मुझे तो सी भी काफ़ी हद तक सही लगा, बट इसमें क्या लिखा है, लेख और निबंध को लिखना, तो लिखने विखने से बच्चे इतना इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। तो आप कौन से कौन से प्रोजेक्ट देंगे बच्चे को, ए देंगे एंड बी देंगे एंड डी देंगे। ओके, चलिए देखते हैं 90 क्वेश्चन, और ये इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है। इसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा। और अब ये नेक्स्ट जो हम लोग वीडियो बनाएंगे पीवाईक्यू जो सॉल्व करेंगे, इसमें क्वेश्चंस रहेंगे जनवरी के। तो इस जनवरी से ना जो पेपर होने वाले हैं इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं इम्पॉर्टेंट होंगे आपके आने वाले जु-, जुलाई अगस्त के जो एग्ज़ाम होने वाली है उसमें, क्योंकि रिपीट क्वेश्चंस हो सकते हैं। Okay, which of the following assessment frameworks provide self assessment and self learning opportunity amongst children, मतलब कि निम्नलिखित में से आकलन की कौन सी रूपरेखा बच्चों में आत्म आकलन तथा आत्म अधिगम के अवसर प्रदान करती है? अधिगम के अवसर प्रदान करती है। सही आंसर क्या आएगा इसका? अधिगम की तरह आकलन, मतलब असेसमेंट एज लर्निंग। आपको ये पता होना चाहिए कि assessment of learning, assessment for learning, assessment as a learning, summative assessment सब क्या होता है। ओके, सही आंसर क्या है? अधिगम की तरह आकलन। तो ये वीडियो खत्म होता है यहीं पे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए I am possible class के सारे वीडियोस आप देख सकते हैं। सारे वीडियोस आप लोग के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much everyone, and please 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 subscribe my channel.